Hello, welcome back to my channel. और आज हम बात करेंगे टॉप फाइव VST plugins के बारे में जो एब्सोल्युटली फ्री अवेलेबल हैं और हमारे Audacity पर काम भी करती हैं। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले नंबर पर है हमारा एक OTT। OTT क्या है, एक बहुत ही ज़बरदस्त मल्टीबैंड कंप्रेसर है और जिससे आप चीज़ों को एक साथ ग्लू कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे से कंप्रेस कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि ये मल्टी बैंड कंप्रेसर है, मतलब आप लो मिड हाई तीनों फ्रीक्वेंसी को आप सेपरेटली यहाँ पर कंप्रेस कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक डेप्थ की नॉब दिख रही होगी, आप पूरे कंप्रेसर को इससे कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा कंप्रेसर है, फ्री में अवेलेबल है, इसे डाउनलोड कर लीजिए। अभी फ़िलहाल मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ इन सारे प्लगइन्स का, और आने वाले कुछ दिनों में मैं सेपरेट वीडियो लाऊंगा इन सारे प्लगइन्स पर, ताकि आप अच्छे से इसे ऑपरेट करना सीख सकें। तो चलिए अगला नंबर पर हमारा जो प्लगइन आता है उसे हम कहते हैं, ये रहा हमारा स्पीड फिश डीएसर। ये क्या करता है बेसिकली कि जितने भी हमारे सिबिलेंस वाली साउंड होती है, जैसे एस वाली साउंड है, इस तरह की जो साउंड होती है, वैसे साउंड को आप सीधा एक नॉब से यहाँ पर कैंसिल कर सकते हैं। पहले हम क्या करते थे कि बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर की जो फ्रीक्वेंसी होती थी उसे हम इक्वलाइजेशन में जाकर मैनुअली कट करते थे, पर इस बहुत ही ज़बरदस्त ये प्लगइन से इससे आप उस चीज़ को मैनुअली यहाँ पर कट कर सकते हैं सिर्फ एक नॉब में। बहुत ही बढ़िया प्लगइन है, फ्री में अवेलेबल है, ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। अगले नंबर पर आता है हमारा ये टी डी आर नोवा। बहुत ही ज़बरदस्त चार बैंड वाला ये इक्वलाइजेशन है, जिससे आप एक बहुत ही आसानी से किसी भी गाने की किसी भी सैंपल की आप लो मिड हाई को कट कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पर एक गेन का ऑप्शन दिया हुआ है, उसे आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। मतलब इनबिल्ट इसमें कंप्रेसर भी दिया हुआ है, इसके बारे में भी हम खुल के बात करेंगे किसी और वीडियो में। आज के लिए बस एक छोटा सा ओवरव्यू दे दे रहा हूँ कि ये इक्वलाइजेशन है, वो कंप्रेसर है, इस टाइप की चीज़ें। <clears throat> तो अगले नंबर पर जो हमारा इफेक्ट आता है वो है हमारा टीपी बेस लेन। ये भी बहुत ही कमाल का प्लगइन है हमारा। ये बेसिकली क्या करता है कि यहाँ पर जितना भी आप अमाउंट सेट करेंगे उस फ्रीक्वेंसी रेंज को वो मोनो कर देता है। जैसे अगर मैं यहाँ पर हंड्रेड सेलेक्ट करता हूँ तो क्या करेगा, किसी भी सैंपल की जो हंड्रेड हर्ट्ज तक की जो फ्रीक्वेंसी उसे सुपर मोनो बना देता है। बहुत ही अच्छा प्लगइन है, वोकल्स के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं, क्योंकि जब हम वोकल्स पर रिवर्ब लगाते हैं, डिले लगाते हैं, तो वो क्या होता है, स्प्रेड हो जाता है पूरा फ्रीक्वेंसी, और उसकी जो मेन सोल होती है वो गाने की चली जाती है। तो इसलिए हम क्या करेंगे कि इस प्लगइन्स का इस्तेमाल करेंगे और हंड्रेड हर्ट्ज के अराउंड हम कोशिश करेंगे कि उसे हम मोनो ही रखें। तो बहुत ही अच्छा प्लगइन है, फ्री में अवेलेबल है, ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। अगला है हमारा वेलाला का सुपर मेसिव, ये भी बहुत ही कमाल का डिले और रिवर्ब का कॉम्बिनेशन है इसके अंदर, वेलाला सुपर मेसिव। और बहुत सारी नॉब यहाँ पर दी हुई जिससे आप हर एक चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। और जैसा कि आपको पता होगा कि डिले और रिवर्ब में मैं लो कट करता था इक्वलाइजेशन में जाकर, यहाँ सिर्फ एक नॉब से आप लो कट और हाई कट मेंटेन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्लगइन है। अब एक ज़रूरी बात है, कुछ लोग डाउनलोड कर लेंगे और कमेंट करेंगे कि सर Audacity पर नहीं आ रही, तो इसके लिए क्या करेंगे, जैसे हमने अभी एक प्लगइन देखा वेलाला का सुपर मेसिव, उसे जब हम इंस्टॉल करेंगे तो वो हमारा सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल 86 और आपको वहाँ पर एक कॉमन फाइल मिल जाएगा। यहाँ पर फिर आपको मिल जाएगा वी एस टी टू। अगर आप यहाँ पर जाके देखें, देखिए वेलाला सुपर मेसिव का डी एल एल फाइल। तो एक बात याद रखिएगा कि Audacity में हमारा सिर्फ डी एल एल टाइप की जो फाइलें होती है वही काम करती हैं। तो क्या करेंगे, इस वाले डी एल एल फाइल को यहाँ से हम कॉपी करेंगे और फिर से जाएंगे सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल 86 और यहाँ से ढूंढेंगे Audacity. ये रहा हमारा Audacity और यहाँ पर आपको दिख जाएगा प्लगइन्स। यहाँ आके आपको उस चीज़ को पेस्ट कर देना है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर किया हुआ है, देखिए रिप्लेस का ऑप्शन मांग रहा है, मतलब यहाँ पेस्ट कर देना है। बहुत ही ईजिली वो आपका Audacity पर। फिर हम चलेंगे Audacity पर और ये रहा इफेक्ट, और यहाँ से हम जाएंगे एड या रिमूव प्लगइन्स, न्यू में जाएंगे, वो चीज़ आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। फिलहाल मैंने इनेबल्ड कर लिया है तो वो यहाँ पर शो होगी। देखिए <clears throat> वेलाला सुपर मेसिव यहाँ पर शो हो रहा है, और अगर नहीं शो हो रहा तो आप न्यू में जाएंगे, यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, उसे इनेबल कर देंगे। बहुत ही आसान था, बहुत ही ईजी था और काफ़ी अच्छे प्लगइन्स हैं ये। काफ़ी हमारा जो काम है वो आसान करते हैं और काफ़ी प्रो लेवल की इससे आउटपुट भी आती है। काफ़ी बड़े-बड़े प्रोड्यूसर इन सारे प्लगइन्स को यूज करते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।